नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पैनल और इस बैटरी के बारे में थोड़ा डीप से समझते हैं, क्योंकि डीपली से समझने का मतलब यह होता है कि इसके connection आपस में कैसे होने चाहिए और कैसे हैं, तो हम जब पैनल के डीपली जानते हैं और बैटरी का, जैसा कि हमने बैटरी क उस एनरजी को समझें, क्योंकि हर जगा पर देखेंगे तो एक ओम्सला का जो नियम है, वो चीजे लगती है, वो चाहें बैटरी हो, चाहें यह सोलर पैनल हो, वो कैसे हम प्रूव करेंगे, उसको हम देखते हैं, और समझते हैं, चलिए हम पहले सोलर पैनल को समझते हैं, यह बैटरी एक बैंक है, ठीक है, इसी में एनरजी हम स्टोर करते हैं, वो चाहें गिरेट की सप्लाई हो, चाहें वो सोलर की सप्लाई हो, और इसको हम एक बैंक की तरह यूज करते हैं, अब जो भी एनरजी है, इसके कैपिसिटी के अनुसार जो इसमें स्टोर है, अब इस कि जो क्यों समझते हैं कि यह एक फोटो वोल्टिक सेल होता है जिसमें आप दखेंगे तो इस टो टोटल के ऊपर फोटोंग सेल लगे हैं जो सिरीज प biology से रूप मेंρού 시नेट करके हमको यहां से output मिलता है जो हमारे battery के लिए जाता है अब यह फोर्टो वोल्टिक जितने भी चल आ है जैसे इस बैटरी के लिए 12 वोल्ट की बैटरी है तो इसके लिए यहां पे इस से अधिक वोल्टेज होना चाहिए अब यहां पे एक पैनल आप जानते होंगे 12 वोल्ट का जो भी पैनल लेते हैं तो वहां पे 17.5 या 18 वोल्ट माल लेजिए उसका मैजमम बोल्टेज होता है जो यहां पर आउटपूट के रूप में मिलता है अब यहां पे जो आउटपूट के रूप में मिलता है इसको 17.5 यानि 17.5 वोल्ट या 18 वोल्ट यह open circuit यानि यह कहीं प इसको बोल्ट देने पड़ते हैं जैसे यह 12 वोल्ट की बैटरी है तो इसको चार्ज करने के लिए कम से कम 14.5 होना चाहिए यानि धाई वोल्ट इससे अधिक रहेगी तभी बैटरी को पूरा यह कंप्रेक्स करके जो है चार्ज करेगा ठीक है अब इसके लिए यह जो 18 वो एक का है जिसे यहां से हम यहां से स्टार्ट करते हैं इसे हम पॉजिटिव ले लेते हैं यह हो गया यह हो गया हमारा प्लस और यह हो गया माइनस फिर यह हो गया प्लस फिर यह हो गया फिर यह हो गया माइनस अब जैसा कि आपको मालूम है कि कोई भी सेल जब स्तिरीज में जूड़ते हैं तो उसके इंक्रीज होते हैं या नि बढ़ते हैं अब यहां से इसके काउंटिंग देखिए ठारा वोट कैसे यहां पे मिलेगा और यह 5 एंपियर का होना चाहिए जो 100 वाट का पैनल होगा लेक 13, 14, 15, 16, 17, 18 18 मतलब यह 18 हो गया ठीक है एक लाइन फिर इसके बाद नेक्स आते हैं तो यह भी टोटल जो है 18 होगा यानि 18 होगा तो यह 18 होगा ठीक है अब यहां पे चुकी 0.5 बोल्ट है अगर 0.5 पर 0.5 जोड़ेंगे तो एक होगा ठीक है तो यह टोटल जो हमारा 18 है यहां पर क्या हो गया 9 बोल्ट फिर यह रिवर्स जब यहां पर कनेक्ट होके सिरीज में आएगा तो यह भी जुड़ेगा 9 बोल्ट यानि 18 का आधा है यानि आधा क्यों 0.5, 0.5, 1 बोल्ट हुआ ठीक है तो यह टोटल हो गया यहां पर 18 बोल्ट 9 बोल्ट का एक है बस बार क्या होता है कि एक लाइन से जो जितने भी यह चल है इसको जोड़ने का काम करता है बस बार अभी जोड़कर दिखाते हैं आको अब नेक्स्ट आ जाते हैं इधर अब यह प्लस है तो जैसे यह हमारा 9 बोल्ट हुआ यानि 18 का ऐसे यह भी 9 बोल्ट हो गया फिर यह नहीं अधन्हारत देखें यह पर देखें यह फोटो बोल्टिक सबों जो होते हैं यह ञांसे 59 है इकड्री का से यह बाठी का से लोता दोjust है आще तो यह कुआ है एक सेल हो गया फिर नेक्स्ट दो सेल हो गया अब यह आगे जो है इसका है यह है पॉजिटिव यह इधर भी पॉजिटिव और यह है इसका निगेटिव अब यह जो सेल है जैसे 1.5 बोल्ट का सेल होता है जो बैटरी में उसके जाते हैं एक्जामपल पे लेते हैं तो यह हमारा 1.5 1.5 को अगर प्लस करेंगे ऐसे स्ट्रीज में चोड़के तो यह टोटल वोल्टेज यहां का हो जाएगा क्या 3 बोल्ट तो सेम यह कंडिशन जैसे यहां पे यह प्लस हो गया और यह माइनस हो गया ठीक है तो ऐसे यह सेल है यहां पे यह प्लस है तो प्लस यह हो गया माइनस यह है तो यहां से आप जलेंगे तो ऐसे यह एक्जामपल पे यह हो गया माइनस अब यह वाला पॉइंट क्या है ऐसे बढ़ते बढ़ते बढ़ एक लाइन और एक बस बार यहां पे गया इक लाइन और यहां पर यह हो गया अब इसमें ओर पॉजिटिव पॉजिटिव कैसे जुड़ते हैं यह देखिए हैं जिसे यह प्लस है और यह प्लस है यह प्लस प्लस का ऐसे यह जुड़ जाएगा ठीक है अब सेम इसी कंडिशन में यह हमारा माइनस है माइनस यह है माइनस यह है निगेटिव यह निगेटिव यह ऐसे जुड़ जाएंगे ठीक है तो यह निगेटिव और यह निगेटिव यह इसकी डिजाइन कुछ इस तरीके से पैनल की जाती है कि कहीं कहीं पे रोशनी अधिक पढ़ते हैं कहीं कम पढ़ते हैं तो यह पैनल पे जो डियाइन होता है सेल का जो बस बार लगे होते हैं और स्रीज वर पैनल का जो कनेक्शन होता है इस तरीके से होता है कि कहीं कम या कहीं ज्यादा रोश तो यह दो points पर जो भी यहाँ पर total voltage हुआ वह हमारा 18 volt हुआ और 2. something यहाँ पर ampere sow किया अब यह एमपियर यानि जो voltage की counting हुई है series में और ampere यहाँ पर जो इसका दे रहा है total यही चीज जो है आपका ampere अगर बढ़ाना होगा तो ampere को बढ़ाने के लिए क्या होता है वोन प्वाइंट वूंका इसल्का आसी हैं आप दोनरव इंपैर नीच होगा तल करंड गार्णलिक जो बढ़कर का होगा यह जो है कि इस में